Hello friends, good morning, welcome to study with Gyan Prakash. देखिए फ्रेंड्स, हालात बदलते एक पल भी नहीं लगता, किसी भी पल परिस्थितियाँ पूरी तरह से विपरीत हो सकती हैं। और देखिए फ्रेंड्स, अगर आप अनुकूल परिस्थितियों में हैं तो तुरंत काम में लगिए, स्वयं को भाग्यशाली समझिए, ईश्वर के प्रति कृतज्ञ होइए। याद रखिए कि समय को सहजता से नहीं लेना चाहिए। दुनिया के सारे पैसे देकर भी बीता हुआ एक पल आप पुनः प्राप्त नहीं कर पाएंगे। और सफल लोगों को समय की कीमत का तीव्र एहसास हमेशा होता रहता है। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं अब आज यानी कि 28 दिसंबर के दैनिक रोजगार समाचार। सबसे पहले बात करते हैं UPTET परीक्षा के बारे में। तो UPTET और एई भर्ती की परीक्षा एक ही दिन पड़ने से अभ्यर्थी दुविधा में है। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि UPTET और सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा सामान्य चयन विशेष चयन परीक्षा 2021 की तिथियां अब आपस में टकरा रही हैं। दोनों ही परीक्षाएं 23 जनवरी को प्रस्तावित हैं। बड़ी संख्या में अभ्यर्थियों ने दोनों परीक्षाओं के लिए आवेदन किए हैं। अभ्यर्थी मांग कर रहे हैं कि दोनों में से कोई एक परीक्षा टाली जाए ताकि अभ्यर्थियों को दोनों परीक्षाओं में शामिल होने का मौका मिल सके। तो सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा 2021 के तहत सहायक अभियंता एई के कुल दो सौ इक्यासी पदों पर भर्ती के लिए तिरानवे हज़ार पैंतालीस अभ्यर्थियों ने आवेदन किए हुए हैं। और UPTET में तो आपको पता ही है कि बहुत बड़ी संख्या में लोगों ने आवेदन किया हुआ है। तो एई की जो परीक्षा है यह तेईस जनवरी को दो पालियों में होनी है, सुबह नौ से साढ़े ग्यारह, अपराह्न दो से साढ़े चार। भर्ती परीक्षा के प्रवेश पत्र भी जारी हो चुके हैं। वहीं तेईस जनवरी को टीईटी भी दो पालियों में है, तो तकरीबन 21 लाख अभ्यर्थी टीईटी की तरफ से शामिल होंगे। टीईटी और एई दोनों पालियों की परीक्षाओं का समय लगभग आसपास में है। ऐसे में जिन अभ्यर्थियों ने दोनों परीक्षाओं के लिए आवेदन किए हैं वे अब किसी एक परीक्षा का ही मतलब उसी में पार्टिसिपेट कर पाएंगे, तो वो किसी एक परीक्षा को टालने की मांग अब कर रहे हैं। और देखिए फ्रेंड्स, आपको पता है कि सत्रह हज़ार पदों पर नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती होने वाली है। इसके लिए जो आपको सुपर टेट यानी कि शिक्षक भर्ती परीक्षा देनी होगी उसका पाठ्यक्रम अभी ऑफिशियली जारी नहीं किया गया है, लेकिन इसका पाठ्यक्रम वही रहेगा जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का रहा है। बेसिकली उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो पाठ्यक्रम रहा है उसको एक बार देखिए आप, और बिल्कुल इसी के अनुरूप आप अपनी तैयारी को स्टार्ट कर लीजिए, क्योंकि समय बहुत कम बचा हुआ है, प्रतियोगिता बहुत कठिन है, सीटों की संख्या भी ऊपर से कम है। हो सकता है कि आगे चलकर सीटों की संख्या बढ़ भी जाए, लेकिन प्रतियोगिता कम नहीं होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर स्थिति एक अनार और सौ बीमार की है। तो देखिए फ्रेंड्स, परीक्षा का समय रहेगा ढाई घंटे, पूर्णांक एक सौ पचास अंक, और बहुविकल्पी परीक्षा रहेगी। प्रश्नों की संख्या रहेगा कितना, एक सौ पचास प्रश्नों के उत्तर आपको देने होंगे।
वहीं पर अगर बात करें तो हिंदी, संस्कृत व अंग्रेजी, विज्ञान, गणित, पर्यावरण और सामाजिक अध्ययन ये कक्षा बारह के स्तर तक का, जबकि शिक्षण कौशल, बाल मनोविज्ञान, सूचना तकनीकी, जीवन कौशल प्रबंधन एवं अभिवृद्धि डीएलएड पाठ्यक्रम के स्तर का रहेगा। तो यहाँ पर बेसिकली आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि किस टॉपिक से कितने अंक के प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे कि हिंदी, संस्कृत तथा अंग्रेजी से आपको 40 अंकों के प्रश्न पूछे जाएंगे। यह सिलेबस का लगभग काफ़ी बड़ा पोर्शन आपको कवर करता है। विज्ञान में 10 प्रश्न, गणित में 20 प्रश्न, पर्यावरण एवं सामाजिक अध्ययन के 10 प्रश्न, इसके अलावा शिक्षण कौशल से 10 प्रश्न, बाल मनोविज्ञान से भी 10 प्रश्न, सामान्य ज्ञान समसामयिक घटनाओं से, और यहाँ पर बेसिकली समसामयिक महत्वपूर्ण घटनाएं जिसमें अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय, प्रदेश से संबंधित महत्वपूर्ण घटनाएं, स्थान, व्यक्तित्व, रचनाएं, अंतर्राष्ट्रीय तथा राष्ट्रीय पुरस्कार, खेलकूद, भारतीय संस्कृति और कला, इसके लिए कुल 30 प्रश्न, यानी कि करंट अफेयर काफ़ी महत्वपूर्ण है, 30 अंक आपको दिला सकता है। तो यहाँ पर मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि ये जो 30 प्रश्न हैं इसकी तैयारी आप नियमित हमारे चैनल से कर सकते हैं। करंट अफेयर का डेली करंट अफेयर का वीडियो आपको दिया जाता है। इसके अलावा टॉपिक वाइज करंट अफेयर भी अपलोड किए जाएंगे, तो बने रहिए हमारे साथ और रेगुलर वीडियोज़ को देखते रहिए। तैयारी आज से और अभी से स्टार्ट कर लीजिए क्योंकि समय बहुत कम बचा हुआ है। आपके पास आपको बहुत अधिक समय नहीं मिलेगा और जो लोग इंतजार कर रहे हैं कि विज्ञप्ति के बाद, तो वो लोग काफ़ी नुकसान अपना कर चुके होंगे। तार्किक ज्ञान की तैयारी जब परीक्षा करीब होगी तभी करवाई जाएगी। तो यहाँ पर मात्र पाँच प्रश्न आपको मिलेंगे। सूचना तकनीकी से भी पाँच प्रश्न ही हैं, जबकि जीवन कौशल प्रबंधन और अभिवृद्धि से दस प्रश्न आपको मिलेंगे। और इस पर जो है आपको प्रैक्टिस सेट शीघ्र ही चैनल पर स्टार्ट किए जाएंगे, तो इसको आप लोग जरूर देखिएगा। और ये जो पाठ्यक्रम आप देख रहे हैं, अगर आपके पास नहीं है, पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो telegram channel पर आपको ये पीडीएफ शेयर की जा रही है, वहाँ से जाकर आप इसे डाउनलोड करके सुरक्षित कर लीजिए अपने मोबाइल में। बात करेंगे फ्रेंड्स एमएड के शुल्क के बारे में, तो एमएड का शुल्क तय करें मुख्य सचिव। तो यहाँ पर देखो जो मामला है ये इलाहाबाद हाईकोर्ट पहुँच गया है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एमएड पाठ्यक्रम के अनुसूचित जाति वर्ग के छात्रों की शुल्क प्रतिपूर्ति में हीला हवाली करने को गंभीरता से लिया है। प्रदेश शासन के मुख्य सचिव को निर्देश दिया गया है कि अधिकारी अपनी जिम्मेदारी एक दूसरे पर थोपने के बजाय छात्रों के शुल्क निर्धारण का मामला स्वयं तय करें। आदेश न्यायमूर्ति मंजू रानी चौहान ने चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ से संबद्ध एक डिग्री कॉलेज के छात्र अरविंद कुमार की याचिका पर अधिवक्ता प्रतीक चंद्रा को सुनकर दिया है। एडवोकेट प्रतीक चंद्रा का कहना था कि याची विश्वविद्यालय से संबद्ध कॉलेज का एससी वर्ग का एमएड का छात्र है। विश्वविद्यालय की कार्य समिति की बैठक में सत्र 2019-20 के प्रथम वर्ष के लिए इक्यावन हज़ार पाँच सौ और द्वितीय वर्ष के लिए उनचास हज़ार पाँच सौ रुपये शुल्क निर्धारित किए गए हैं और सरकार ने इसके बदले सिर्फ तीन हज़ार सात सौ नब्बे रुपये की शुल्क प्रतिपूर्ति की है। राज्य सरकार का कहना है कि विश्वविद्यालय ने शुल्क निर्धारण की कोई संस्तुति नहीं भेजी है, इसलिए ऐसा हुआ है। हाई कोर्ट ने सात जून 2021 को प्रमुख सचिव समाज कल्याण विभाग लखनऊ को विश्वविद्यालय की संस्तुति पर निर्णय लेने के लिए कहा था, लेकिन उनकी ओर से कोई निर्णय नहीं लिया गया था। तो प्रमुख सचिव समाज कल्याण का कहना था कि इस मामले में निर्णय उच्च शिक्षा विभाग को लेना है। अधिवक्ता चंद्रा का कहना था कि अधिकारी इस मामले में कोई अंतिम निर्णय लेने के बजाय एक दूसरे पर अपनी जिम्मेदारी डाल रहे हैं। तो कोर्ट ने नाराजगी जताते हुए मुख्य सचिव को निर्देश दिया है कि शुल्क निर्धारण में वह स्वयं निर्णय ले लें। और देखिए फ्रेंड्स, अगली जो खबर है वो APS भर्ती से जुड़ी हुई है। तो अपर निजी सचिव APS की नई भर्ती के लिए अभ्यर्थी आठ साल से इंतजार कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को तीन साल पहले APS के ढाई सौ पदों का अध्याचन मिल चुका है, लेकिन आयोग विज्ञापन जारी नहीं कर रहा है। इस भर्ती के इंतजार में तमाम अभ्यर्थियों की परीक्षा में शामिल होने की निर्धारित अधिकतम आयु सीमा भी क्रॉस हो रही है। सोमवार को अभ्यर्थियों ने इस मसले पर आयोग में प्रदर्शन किया और ज्ञापन सौंपा। आयोग ने APS भर्ती का पिछला विज्ञापन वर्ष 2013 में जारी किया था और इस भर्ती के तहत दो चरणों की परीक्षा कराकर रिजल्ट भी जारी कर दिया था। तीसरे एवं अंतिम चरण की कंप्यूटर ज्ञान परीक्षा होनी थी, लेकिन इससे पहले की परीक्षा प्रणाली को लेकर विवाद हो गया और आयोग ने APS भर्ती परीक्षा 2013 को निरस्त कर दिया है। अब यह परीक्षा दोबारा होगी और इसमें वही अभ्यर्थी शामिल होंगे जिन्होंने वर्ष 2013 में आवेदन किए हैं। हालांकि मामला कोर्ट में है और परीक्षा को लेकर अभी भी स्थिति स्पष्ट नहीं हो रही है। और वहीं पर फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने पिछली कुछ प्रमुख परीक्षाओं के कट ऑफ और प्राप्तांक अंक जारी नहीं किए हैं। अभ्यर्थी इस मांग पर अड़े हैं कि प्रारंभिक परीक्षा के प्राप्तांक एवं कट ऑफ अंक जारी किए जाएं। साथ ही अंतिम चयन परिणाम के कट ऑफ और प्राप्तांक भी परिणाम के साथ ही जारी कर दिए जाएं। प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति के अध्यक्ष अवनीश पांडे का कहना है कि इस मामले पर आयोग में कई बार ज्ञापन दिया जा चुका है। अगर आयोग सुनवाई नहीं करता है तो न्यायालय की शरण में भी जाएंगे। तो दोस्तों ये थी आज की मुख्य अपडेट। और देखिए लेखपाल भर्ती के लिए आज से आपको प्रैक्टिस सेट अवेलेबल हो रहे हैं। साथ ही साथ सुपर टेट के लिए आपको मैंने यहाँ पर सिलेबस दे दिया है। सिलेबस को आप जाकर website से या फिर हमारा जो telegram channel है study with gyan prakash, वहाँ पर जाकर आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तैयारी को आज से और अभी से स्टार्ट कीजिए। करंट अफेयर के लिए क्लासेज आपकी चलाई जा रही हैं। करंट अफेयर को आप लोग वॉच करते रहिए और नोट्स बनाते रहिए। सबसे बेसिक बात है कि हर टॉपिक पर आप लोग नोट्स को तैयार करते रहें। हिंदी, संस्कृत और अंग्रेजी के साथ साथ करंट अफेयर की तैयारी तो बिल्कुल बहुत अधिक मायने रखती है। इसके अलावा जो अन्य टॉपिक हैं इस पर भी आपको स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करवाए जाएंगे। तो दोस्तों ये वीडियो बस यहीं पर समाप्त करते हैं। शीघ्र मिलेंगे हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।